आपका स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में तो गई जो आज हमारा टॉपिक है वह क्या होने वाला है कैसे आप लोग अपने फॉन में जो आपका जो फेश्बुक फोन में अपने फेश्बुक कांट में कैसे उसको आपस ला सकते हैं यहीं चीज में का आज वीडियो में बताने वाला हूं तो आपको नहीं आता है तो आपको पूरा देख रहा है जिससे आप इजिली सीख जाएंगे चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जानते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप आप चैनल पर नए हैं और वीडियो देख रहे हैं पहली बार तो याज से वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरू सब्सक्राइब कर लीजेगा तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना ह तो जैसे हम आपको इस पिश्ट को आपन करेंगे तो फेस्बूक को ओपन करने के बाद आपके सामने हाप पर प्सपर क्लिक कर लेना है क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको नीचे भी सैटिंग और उप्षन को मिल रहा होगा तो आप दोने में से किसी भी setting वाल ओप्शन पर आप simply क्लिक कर सकते हैं तो simply guys क्या करना है आपको उस पर click कर लेना है तो जैसी आप click करते हैं तो आपके सामने कई सारे options options show हो जाते हैं आप कई सार ऑ развит यहां और इसके बाद क्या करना है इसके बाद गई यहां से आपको ya करना नीचे scroll कर देना है है कि नीचे स्क्रोल करेंगे तो आपको यहां पर एक option मिलेगा activity狼ोग का है आप देख सकते हैं activity log का option मिलेगा आपको simply इसी पर click करना है इस पर click करने के बाद आपको यहां पर एक option मिलता है trash का simply trash पर click कर लेंगे और जैसे trash पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं आपने कौन से post को delete किया है वो सारे यहां पर इस पर रिश्टोर करना चाहते हैं सिंपली उसको select कर लेना है और select करने के बाद आपको simply restore को बटन नीचे देखने को मिल रहा होगा तो simply restore पर click करना है और यहां से इसको restore कर देना है जैसे अब इसको इसकी क्याली पोस्ट थी और गाईज एक और एक यह वाली पोस्ट थी हेलो फ्रेंड वाली तो कैसे आप आप easily कर सकते हैं restore किसी पोस्ट को आई होप गाईज आपको वीडियो अच्छी लेगी हो वीडियो अच्छी लेगी हो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा